नमस्कार दोस्तों, क्या आप अपने पार्टनर के साथ में बिस्तर पे जाने से डरते हो, शर्मिंदगी महसूस करते हो, क्योंकि आपका प्राइवेट पार्ट यानी कि आपका सामान बहुत ज़्यादा छोटा है? तो टेंशन मत लीजिए दोस्तों, आज हम एक ऐसा देसी नुस्खा बताएंगे आपको जिसको लगा के आप अपने सामान को यानी कि प्राइवेट पार्ट को लंबा, मोटा और मजबूत बना सकते हो। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राज वर्मा और आप देख रहे हैं बिल्कुल देसी इलाज चैनल को। तो पहले चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे ऑल पे टच कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों ये नुस्खा बिल्कुल ही अलग तरीके का है और बहुत इफ़ेक्टिव है और कोई भी इसका नुकसान नहीं है और कोई भी इसको इस्तेमाल कर सकता है। एक बार इस नुस्खे को ज़रूर करके देखना चाहिए अगर आप ऐसी प्रॉब्लम से परेशान हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हमें इसमें चाहिए क्या, ये देख लेते हैं। हमें चाहिए Sarson ka tel, शुद्ध Sarson ka tel होना चाहिए, कच्ची घनी का, ठीक है। और दूसरी चीज़ चाहिए हमें सदाबहार का पौधे का पत्ता, यानी कि पत्ते चाहिए हमको, लगभग 15 से 20 पत्ते चाहिए ताज़े, ठीक है। और हो सके तो उसके फूल भी मिल जाए तो और बढ़िया है, 2-3 फूल ज़रूर होने चाहिए, ठीक है, इस प्रकार के, ठीक है। तो दोस्तों बिल्कुल सिंपल सा तरीका है, कोई भी इसमें ज़्यादा खर्चा नहीं है। 10-5 रुपए की चीज़ लगेगी आपकी, दस भी, दस की कहाँ, पाँच की ही, पाँच में ही बन जाएगा आपका काम। और ये तो आपको बहुत आराम से फ्री में मिल जाएगा क्योंकि ये सभी के घरों में गमलों में लगा ही रहता है, आपने ज़रूर देखा होगा। तो दोस्तों आपने क्या करना है कि 50 ग्राम आपने Sarson ka tel ले लेना है, ठीक है। और फिर क्या करना है कि जो सदाबहार के पत्ते होते हैं उसको अच्छे पत्ते निकाल लेने हैं, साफ-साफ पत्ते, ठीक है। तो आपने क्या करना है कि इसके पत्तों को निकाल के इस तेल में आपने डाल लेना है, ठीक है। और इस पत्तों को आपने जब भी इस्तेमाल करना है धो के और ताज़े पानी से धो के साफ़ करके फिर ही इसमें डालना है आपने, ठीक है। तो इन पत्तों को आपने एक एक करके डाल लेने हैं और हो सके तो इसके जो फूल की पत्तियां होती हैं वो भी इसमें डाल लेनी है, 2-3 फूल होने चाहिए ज़रूरी, ठीक है। तो आपने क्या करना है कि इस मिश्रण को आपने अच्छे से पहले मिक्स कर देना है, ठीक है। और फिर आपने क्या करना है कि धीमी आंच पे इसको पकाना है, कम से कम 10 से 15 मिनट तक पकाते रहना है आपने। दोस्तों पकने के बाद इसका कलर तो हल्का सा चेंज होना चाहिए, जैसे ही चेंज होगा आपने इसे उतार लेना है और फिर ठंडा करना है। ठंडा करने के बाद आपने इसको शीशी में भर के, छान के शीशी में भर के रख लेना है। दोस्तों इसकी मालिश आपने रोज़ाना करनी है, सुबह और शाम को। अगर सुबह ना कर सको तो रात को तो आपने ज़रूर करना है सोने से पहले, ठीक है। तो अगर दो टाइम करते हो तो और भी ज़्यादा बढ़िया है, और अगर रात को कर लेते हो तो, तो भी ठीक है, ठीक है। तो रात को तो करनी ही करनी है। दोस्तों आपको मालिश करने का तरीका भी मैं बता देता हूँ। उसमें आपने क्या करना है कि तेल को आपने इस प्रकार से लेना है और, और इस प्रकार से आपने मालिश करनी है। तो दोस्तों मैं अच्छे से दिखा देता हूँ आपने कैसे मालिश करनी है। दोस्तों जो आगे का भाग होता है उसको छोड़ के जो नसें होती हैं इसकी अपने प्राइवेट पार्ट की और सामान की, यानी कि उसकी नसों पे अच्छे से मालिश करनी है, आगे पीछे आगे पीछे। इस प्रकार से आपने पाँच से छः मिनट तक मालिश करनी है। रोज़ाना करने से आपको बहुत ज़्यादा लाभ होगा दोस्तों। ऐसा रेगुलर करने से आपके साइज़ में भी, आपके प्राइवेट पार्ट में साइज़ में भी वृद्धि होगी और साथ में ही मोटाई में भी वृद्धि होगी। ऐसा आपने तीन महीने तक लगातार मालिश करनी है। दोस्तों एक बार इस नुस्खे को ज़रूर करके देखिएगा, बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और एक सावधानी ज़रूर आपने रखनी है कि जिस दिन आप इसे लगाओ उस दिन आप अपने पार्टनर के साथ में बिस्तर पे ना जाएं, ठीक है। आप जिस दिन आपने आप पार्टनर के साथ में जाना है बिस्तर पे, ठीक है, उस दिन आपने मालिश नहीं करनी है, ठीक है, समझ गए आप। ऐसा आप दोस्तों रेगुलर करिए तीन महीने तक, आपके प्राइवेट पार्ट में बहुत ज़्यादा वृद्धि होगी आपके साइज़ में और लंबाई में, ठीक है। तो दोस्तों इसमें कोई भी नुकसान नहीं है, फिर भी आप इसे एक बार करने से पहले अपनी वैद्य की सलाह ज़रूर ले लें। तो दोस्तों आप समझ चुके होंगे, Sarson ka tel और सदाबहार के पत्ते और फूल, इनको इस्तेमाल करना है आपने, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।